हर दिन की तरह आज भी मैं अपने सभी कामों को पूरा करके सोने जा रहा था कि तभी मेरा मोबाइल बज उठा। मैं इस सोच में पड़ गया कि आखिर यह महान प्राणी कौन है जो रात के 11 बजे फोन कर रहा है। मैंने मोबाइल उठाया और स्क्रीन पर देखा तो मेरे एक अजीज दोस्त Dinesh दिवाकर का फोन था। मेरे चेहरे पर हल्की सी स्माइल आ गई। दरअसल जब से मैं कॉलेज के बाद मेडिकल लाइन में घुसी हूं तब से किसी को ठीक से टाइम नहीं दे रहा था। खैर, जिंदगी का शायद यही दस्तूर है या उनका कोई पिछले जन्म का कोई पाप। मैं यही सब सोच रहा था कि कॉल कट हो गया। मैं अपने सपनों की दुनिया से बाहर आया और तुरंत Dinesh के नंबर पर कॉल किया। घंटी जा रहा था बट वह रिसीव नहीं कर रहा था। फिर थोड़ी देर घंटी जाने के बाद कॉल रिसीव हुआ। मैंने हेलो Dinesh बोलो, लेकिन सामने से कोई आवाज नहीं आया। मैं थोड़ा सोच कर बोले, hello Dinesh, are you there? कुछ बोलो भी मेरे भाई, नाराज हो क्या मुझसे? उधर से हल्की सी आवाज आई, भैया। उसके बाद Dinesh जोर जोर से रोने लगा। मैं परेशान हो गया कि Dinesh को क्या हुआ, वह रो क्यों रहा है। क्या हुआ मेरे छोटे भाई, तुम ऐसे रो क्यों रहे हो? सब ठीक तो है ना? मेरे भाई प्लीज रोना बंद करो और मुझे बताओ, सब ठीक है ना? Dinesh रोते हुए बोला, वह मुझे छोड़ कर चली गई भैया। कौन छोड़ कर चली गई? मैंने सवाल किया। Dinesh, मुस्कान, वह मुझे छोड़ कर चली गई भैया, मैं उसके बिना नहीं रह पाऊंगा। यह कहकर वह रोने लगा। मुझे समझने में देर नहीं लगी कि यह लैला मजनू की कहानी है, जिसमें लैला अपने मजनू को छोड़ कर चली गई है और अपना मजनू जल बिन मछली की तरह टटडहाप रहा है। Dinesh मेरे भाई, तू रोना बंद कर, ठीक है, वो वापस आ जाएगी, तू चिंता मत कर। वह अभी गुस्सा होगी तुमसे, जब गुस्सा शांत हो जाएगा वह तुम्हारे पास आ जाएगी। मैंने शाम को शांत कराने के लिए बोला। हालांकि हम सभी को पता है कि जैसे तीर कमान से बात जुबान से और प्राण शरीर से निकलकर कभी वापस नहीं आते, वैसे ही एक बार छोड़ डाच कर गई गर्लफ्रेंड भी दोबारा वापस नहीं आती। यह कहकर मैं ग्लास का पानी उठाकर पीने लगा। Dinesh रोते हुए बोला, नहीं भैया, आप समझ नहीं रहे, वह इस दुनिया को ही छोड़ कर जा रही है। क्या? यह सुनकर मेरे हाथ से गिलास छूटकर नीचे गया। मैं वहीं शाक्ट होकर बिस्तर में धम्म से बैठ गया। मुझे अपने कानों पर यकीन नहीं हो रहा था। Dinesh रोते हुए बोला, हाँ भैया, मैं भी उसे नहीं रोक पाया। बस उसकी एक आखिरी ख्वाहिश है कि हमारी प्रेम कहानी बने। आप मेरी मदद करेंगे ना भैया? आप मेरी मुस्कान की आखिरी ख्वाहिश पूरी करेंगे ना? आप हमारी इस अधूरी प्रेम कहानी को लिखेंगे ना? मैं बिना कुछ बोले बस Dinesh की बातें सुने जा रहा था। मन में बहुत सारे सवाल घूम रहे थे कि कौन है मुस्कान, वह Dinesh से कैसे मिली, क्या हुआ था Dinesh और मुस्कान के बीच जो मुस्कान इस दुनिया को छोड़ कर जा रही है। नमस्कार, मेरा नाम है मिस्टर स्ट्रेंजर। मुझे पता है आपके मन में भी बहुत सारे सवाल पैदा हो रहे होंगे, आखिर कौन है ये Dinesh और मुस्कान और उनके बीच में क्या कर रहा हूं।
मैं जो भूतों के साथ बैठकर भूतिया कहानियां लिखता हूं, वे आज इस प्रेम कहानी के बीच में खड़ी दिया है। इसके पीछे भी एक बहुत बड़ा कारण है। ये सिर्फ एक कहानी नहीं है, ये दो प्यार करने वालों की एक सच्ची प्रेम कहानी है जिसका अंत बहुत दुखद है। Dinesh, पूरा नाम Dinesh दिवाकर, 22 साल का Dinesh आजकल के बच्चों जैसा मॉडल नहीं है जो किसी लड़की के पीछे अपना जीवन बर्बाद करे। उसके life का सिंपल सा फंडा था कि अच्छे से पढ़ाई करके जॉब पाए और परिवार की पसंद से शादी करके एक सुखी जीवन व्यतीत करें। कॉलेज पूरा होने के बाद वह एक कोर्स करने के लिए अपने परिवार से दूर अकेले रहने जयपुर शहर आया हुआ था। जिंदगी की भी यही सच्चाई थी, उसे दुनियादारी की कोई समझ नहीं थी। मम्मी पापा ने उनसे एक वादा लिया कि बेटा, हमने तुम्हारी हर इच्छा पूरी की, तुम्हें जो चाहिए था वह लाकर दिया, किसी चीज की कमी नहीं होने दिया। इसके बदले हमें कुछ नहीं चाहिए, बस एक वादा करो कि तू किसी लड़की के चक्कर में नहीं पड्डी देगा, अच्छे से पढ़ाई पर ध्यान देगा। शादी का क्या है, जब तू बोलेगा हम तेरे लिए एक अच्छी सी सुंदर लड़की ढूंढ कर लाएंगे और पूरे धूमधाम से शादी करेंगे कि दुनिया देखती रह जाए। तुम्हें तो पता ही है कि सब कितना जलते हैं। हम इतने गरीब होकर भी तुम तीनों भाई बहनों को पढ़ा रहे हैं, ऊपर से तुम लोग आजकल के बच्चों जैसा कोई भी ना शादी नहीं करते, शुद्ध शाकाहारी है हमारा परिवार, इसलिए ऐसा कोई काम मत करना जिससे हमारी नाक कटे। Dinesh ने वादा किया, माँ मैं वादा करता हूं कि शादी आप सभी की मर्जी से ही करूंगा। इसके बाद Dinesh जयपुर आ गया। Dinesh के पापा उसे जयपुर आए थे, कॉलेज में एडमिशन दिलवाया और उसके कुछ दूर पर ही एक रूम का भी इंतजाम करवा दिया। उसके पापा 2 दिन रहे, फिर वापस जाने का बोले तो Dinesh की आंखों से आंसू निकल गए। इससे पहले उसे उसके पापा देखे। वह तेजी से पीछे मुद्दा और बाथरूम की ओर दौड़ गया और रोने लगा। आज से पहले Dinesh का दिल बैठा जा रहा था कि वही यहां अकेला हो जाएगा। तभी उसे पापा की कही हुई बात याद आई, बेटा हम लोग मिडिल क्लास लोग हैं, आजकल की दुनिया में जीने के लिए पैसा जरूरी है। जब तक हमारे अंदर ताकत है तब तक तुम तीनों भाई बहनों को कोई कमी नहीं होने देंगे, लेकिन कुछ सालों में हम लोग भी बूढ़े हो जाएंगे, तब हम भी एक तरफ से बच्चे बन जाएंगे जिनका ख्याल तुम्हें ही रखना होगा।
वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट में ज़रूर बताइए कि वीडियो कैसा लगा और इसके आगे की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।